Hello everyone, this is Deepak Nishad. Welcome to my channel. I hope आप सभी लोग फिट एंड फाइन होंगे। तो फ्रेंड्स, हम लोग कर रहे थे NCERT की नाइन्थ की मैथ, जिसका पहला चैप्टर है REAL NUMBER। अगेन आपका मेरे चैनल में फिर से स्वागत है। तो चलिए आज का सेशन हम लोग शुरू करते हैं। आज के सेशन में हम लोग operations on REAL NUMBER पढ़ेंगे। अब REAL NUMBER पे ये ऑपरेशन क्या होते हैं, कुछ जो हम एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन होते हैं, इन्हीं को ही हम operations on REAL NUMBER कहते हैं। अब ये कुछ प्रॉपर्टी बियर करते हैं, कुछ प्रॉपर्टी रखते हैं, तो उन प्रॉपर्टीज़ को देख लेते हैं। Addition properties of a REAL NUMBER, कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जैसे कि पहली प्रॉपर्टी है closure property. The sum of two real number is always a real number. जैसे टू एक REAL NUMBER है और एक थ्री REAL NUMBER है, मान लीजिए अगर टू प्लस थ्री करेंगे तो हमें फाइव मिलेगा, तो फाइव भी एक रियली नंबर होगा। ठीक है, तो यही क्लोजर प्रॉपर्टी यही होती है कि अगर दो नंबर लें वो REAL NUMBER हैं तो उनका सम या डिफरेंस भी क्या होगा, एक REAL NUMBER ही होगा। इसे ही कहते हैं क्लोजर प्रॉपर्टी। नेक्स्ट आते हैं एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या होती है। अगर तीन नंबर है ए बी सी करके, तो देखिए ये जैसे टू प्लस थ्री प्लस फाइव ये बराबर होगा टू प्लस थ्री प्लस फाइव, तो ये हो जाएगा फाइव प्लस फाइव टेन और ये भी हो जाएगा टू प्लस एट। तो हम नंबरों को आगे पीछे करके ऐड कर सकते हैं, तो ये एडिशन में पॉसिबल होता है, तो इसे ही कहते हैं हम एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी आते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी। अगर दो नंबर है जैसे फोर प्लस फाइव और फाइव प्लस फोर, तो ये दोनों ही नाइन के बराबर है। तो हम दो नंबर ले लें, उनको उनके जो है सीक्वेंस और ऑर्डर ऐड करने में हमें उसका सीक्वेंस नहीं ध्यान देना, हम उसको आगे पीछे करके ऐड कर सकते हैं, तो इसे ही कहते हैं कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। फिर नेक्स्ट आते हैं existence of additive identity. Zero is the real number such that zero plus a equal to a plus zero equal to a. For every real number a, zero is called additive, additive identity. किसी नंबर में हम ऐसा कुछ ऐड करें कि फिर से हमें वही नंबर मिल जाए, तो ऐसा कौन सा, ऐसी सिर्फ एक ही कंडीशन पॉसिबल है कि किसी नंबर में हम जीरो ऐड करें तो हमें फिर से वही नंबर मिलेगा, तो इसलिए जीरो क्या होता है, एडिटिव आइडेंटिटी कहलाता है ये रियल नंबर्स के लिए।
Edit existence of additive inverse. अब ये इसमें क्या होता है, for every real number a there exist a real number minus a such that a plus minus a equal to zero. A and minus a are called additive inverse. देखिए जितने भी नंबर्स होते हैं हर नंबर के लिए ज़रूर एक ऐसा नंबर होता है जिसको ऐड करने पे क्या हो जाए, वो जीरो हो जाए। हम लोग जैसे कहते हैं ना कि हर शेर के लिए सवा शेर होता है, तो उसी तरह ऐसे ही ये मैथ्स में भी हर नंबर के लिए एक ऐसा नंबर होता है जिसको हम ऐड कर दें तो क्या हो जाएगा, सम जो है जीरो हो जाएगा। ठीक है, जैसे नाइन ले लीजिए, नाइन में हम क्या ऐड करें कि जीरो हो जाएगा, तो माइनस नाइन। या फिर कहें माइनस नाइन में क्या ऐड कर दे कि जीरो हो जाए, तो नाइन। तो ये दोनों ही एक दूसरे के अपोजिट हैं, एक दूसरे के अपोजिट प्रॉपर्टी इनके पास है, ये एक दूसरे को जीरो कर देंगे, अगर साथ में आएँगे तो जीरो कर देंगे। तो हर एक नंबर के लिए एक ऐसा अपोजिट नंबर होता है जिसको ऐड करने पे क्या हो जाए, सम जीरो हो जाए, हमें रिजल्ट जीरो मिलेगा। इसे ही कहते हैं एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव आइडेंटिटी। चलते हैं हम नेक्स्ट पेज पे। ये सारी थी additive properties of real number. अब पढ़ते हैं हम लोग multiplicative property of a real number. अब कुछ मल्टीप्लिकेटिव, मल्टीप्लिकेशन की प्रॉपर्टी होती है, ये वैसे ही है, ये भी वैसे ही है। The closure property, the product of two real number is always real number. अगर दो नंबर लें उसको हम मल्टीप्लाई करें तो हमें जो आंसर मिलेगा वो भी क्या होगा, एक REAL NUMBER ही होगा। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, ये भी सेम उसी की तरह है। मल्टीप्लिकेशन करने में हमें सीक्वेंस मैटर नहीं करता, हम नंबरों को आगे पीछे करके मल्टीप्लाई कर सकते हैं। जैसे फोर फाइव जा ट्वेंटी होता है तो फाइव फोर जा भी ट्वेंटी ही होता है, कोई डिफरेंट आंसर नहीं आता, तो सीक्वेंस मैटर नहीं करता है मल्टीप्लिकेशन करने में। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी क्या है, A B equal to B A, वही मतलब फोर इंटू फाइव करे तो भी ट्वेंटी मिलेगा, फाइव इंटू फोर करे तो भी हमें ट्वेंटी मिलेगा। तो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी में हम तीन नंबर लेते हैं और कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में दो नंबर लेते हैं। Distribution law of multiplication over addition.
देखिए अब ये क्या है, जैसे मान लीजिए ऐसे है two into three plus five, तो इसका आंसर क्या आना चाहिए, टू इंटू एट, सिक्सटीन आना चाहिए। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं two into three plus two into five, तो टू थ्री जा सिक्स प्लस टू फाइव जा टेन, हमें अभी भी आंसर क्या मिल जाएगा, सिक्सटीन मिल जाएगा। तो ये होता है डिस्ट्रीब्यूशन लॉ, जो है जो मल्टीप्लिकेशन जो बाहर नंबर रहते हैं, जब हम तीन नंबर लेते हैं A B C, B plus C का सम रहता है और ए जो बाहर नंबर रहता है वो मल्टीप्लिकेशन में रहता है। तो जब हम उसको इंडिविजुअली दोनों नंबर से मल्टीप्लाई करके ऐड कर देंगे तो हमें वही आंसर मिलेगा। तो इसे कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव। डिस्ट्रीब्यूशन का देखिए मतलब क्या होता है, बांटना। तो ये जो है बढ़ जाता है। चलते हैं नेक्स्ट पे, एग्जिस्टेंस ऑफ मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। अब देखिए किसी नंबर को हम किसी नंबर मतलब ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करें कि हमें फिर से प्रीवियस नंबर मिल जाए, तो ऐसा नंबर होता है सिर्फ वन, क्योंकि हम किसी को वन से मल्टीप्लाई करें तो हमें नंबर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमें रिजल्ट सेम मिलता है। जैसे फोर इंटू वन करें तो हमें फोर ही मिलेगा, फोर के ऊपर कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। एडिशन में क्या होता था, हम उसमें जीरो ऐड करते थे, तो जीरो ऐड करेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। लेकिन यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन में क्या होता है, वैसे ही वन, अगर वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें नंबर के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, हमें सेम आंसर मिलेगा। इसे कहते हैं एग्जिस्टेंस ऑफ मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। अब होता है एग्जिस्टेंस ऑफ मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। हर नंबर के लिए देखिए एक ऐसा नंबर होता है कि जिसको हम नंबर उससे मल्टीप्लाई करें तो हमें आंसर क्या मिलेगा, वन मिलेगा। जैसे मान लीजिए थ्री है, थ्री को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे हमें आंसर वन मिलेगा, तो वन बाई थ्री होगा। थ्री थ्री जा वन, तो ये थ्री से थ्री कट जाएगा और ये हमें आंसर मिल जाएगा वन। तो जो आ, कोई भी नंबर होता है उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है, रेसिप्रोकल होता है उसका, वन बाई ए करके होता है। यह जैसे वन बाई थ्री का पूछें कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा, तो थ्री होगा, तब भी हमें आंसर क्या मिल जाएगा, वन। तो देख ये एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, रेसिप्रोकल होते हैं। ये थी कुछ properties, addition properties of real number और multiplicative properties of a real number. चलते हैं हम लोग नेक्स्ट पेज पे, कुछ क्वेश्चन करके देखते हैं।
देखिए add two root two plus five root three and root two minus three root three. तो देखिए इसको कैसे ऐड करेंगे, two root two plus five root three. तो देखिए इसमें भी जैसे हम लोग लाइक टर्म्स पढ़ते थे ना, तो लाइक टर्म्स को लाइक टर्म से ही ऐड करेंगे। अब जैसे यहाँ पे नेक्स्ट है रूट टू और थ्री रूट, अब ये देखिए रूट टू के आगे कुछ नहीं है तो इसका मतलब यहाँ पे वन है। हमें क्या करना है, इसको ऐड करना है। तो यहाँ पे तो ऐड हो जाएगा, two root two plus one root two करेंगे तो क्या मिल जाएगा हमें, थ्री रूट टू मिल जाएगा। यहाँ पे क्या मिल जाएगा, यहाँ पे माइनस करना है, फाइव में से थ्री जाएगा तो टू रूट थ्री। इस तरीके से हम लोग आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। Two root two plus five root three plus root two minus three root three. तो भी हमें आंसर ऐसे करना, हमें ऐसे करना पड़ेगा कॉपी में। तो two root two plus root two three root two हो जाएगा और five root three minus three root three क्या हो जाएगा, two root three. Got it. चलते हैं हम लोग नेक्स्ट पेज पे। कोई डाउट हो तो आप उसे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अब है मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, six root five into two root five. तो देखिए सिक्स तो जो है टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, सिक्स इंटू टू, और क्या हो जाएगा, इसका रूट फाइव इसके रूट फाइव से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हमें मिल जाएगा सिक्स टू जा ट्वेल्व, और ये क्या हो जाएगा, root five into root five कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, तो हमें मिल जाएगा सिक्सटी आंसर। Got it. बहुत ज़्यादा कोई डिफिकल्ट नहीं है, बस आप कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर होंगे तो आप लोग आसानी से कर लेंगे। चलते हैं नेक्स्ट पेज पे।
डिवाइड करना है। Eight root fifteen upon two root three, इसको इस तरह से डिवाइड करेंगे। तो क्या करेंगे, एट तो टू से कट जाएगा, लेकिन रूट फिफ्टीन को क्या कर लेंगे हम, उसको तोड़ लेंगे, ब्रेक कर लेंगे। रूट फिफ्टीन को कैसे तोड़ लेंगे, थ्री इंटू फाइव, और ये हो जाएगा टू रूट थ्री। फिर इसको कैसे कर लेते हैं, एट रूट थ्री और रूट फाइव, अलग अलग रूट ले सकते हैं, और टू रूट थ्री। देखिए रूट थ्री से रूट थ्री क्या हो जाएगा, कट जाएगा, और यहाँ टू से फोर एट कट जाएगा, तो हमें क्या मिल जाएगा, four root five. Got it. चलते हैं हम लोग नेक्स्ट पेज पे। ऐड, देखिए ऐड और सब्ट्रैक्ट करने में क्या होगा, हम लाइक टर्म को लाइक टर्म से ऐड करेंगे या सब्ट्रैक्ट करेंगे, लेकिन मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन में हम कैसे भी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे ऐड करेंगे। Two root three minus five root two और and root three plus two root two. तो देखिए आपको हम, मैं कॉलम मेथड से करके बता देता हूँ। फाइव रूट टू, दूसरा क्या है, root three plus two root two. तो देखिए रूट थ्री के आगे कुछ नहीं है तो इसका मतलब यहाँ वन होगा। अब इसको ऐड करना है तो क्या मिल जाएगा, two root three plus root three one root three, तो हमें कितना मिल जाएगा, थ्री रूट थ्री। ओके, अब minus five root two plus two root two क्या करेंगे तो थ्री रूट टू, हमें ये आंसर मिल जाएगा। Got it. इसको कैसे करेंगे, two root two plus five root three minus seven root five. Okay, अब देखिए थ्री रूट थ्री पहले जो एंड के बाद जो टर्म है उसमें पहले थ्री रूट थ्री पहले आ रहा है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको लाइक टर्म्स के ऐसे कॉलम बनाने पड़ेंगे।
ये यहाँ प्लस है। अब देखिए थ्री रूट थ्री है तो हमें यहाँ थ्री रूट थ्री रखना पड़ेगा। थ्री के आगे कोई साइन नहीं है तो यहाँ पॉजिटिव होगा। अब क्या है रूट टू, तो रूट टू हमें यहाँ रखना पड़ेगा और यहाँ पे है साइन माइनस का, इसके आगे कुछ नहीं है तो ये वन होगा। अब बचा रूट फाइव, तो रूट फाइव हमें यहाँ पर रखना पड़ेगा, उसके आगे प्लस का साइन है और ये वन। ओके, हम इस तरह इसको कॉलम मेथड से करेंगे। अब two minus two root two minus one root two that is only root two हमें मिलेगा। ओके, अब ये हो जाएगा five root three plus three root three, तो eight root three. Okay, minus seven root five plus one root five that is minus six root five. तो हमारा आंसर ये हो जाएगा। Got it. इस तरह से आप लोग करेंगे तो आसानी से आप लोग को आ जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट पेज पे, मल्टीप्लाई। मिक्स्ड एक्सरसाइज है ये, इसमें एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, डिवाइड और सब्ट्रैक्शन सब कुछ है। Three root five into two root five, three root five into two root five. तो देखिए थ्री तो टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो सिक्स हो जाएगा, और root five into root five क्या हो जाएगा, सिर्फ फाइव हो जाएगा। तो सिक्स फाइव जा कितना मिल जाएगा हमें, थर्टी आंसर मिल जाएगा। Got it. चलते हैं नेक्स्ट पे, six root fifteen by four root three, तो इसको हमें six root fifteen into four root three. तो देखिए सिक्स रूट फिफ्टीन को हम कैसे लिख सकते हैं, इसको हम रूट फिफ्टीन को root three into root five में तोड़ लेंगे। Six root three into root five multiplied by four root five. Okay, तो हमें मिल जाएगा सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर मिल जाएगा। रूट थ्री का तो पेयर बन नहीं रहा है, रूट फाइव और रूट फाइव यहाँ से मिल जाएगा, तो root five into root five five हो जाएगा, और फिर रूट थ्री, तो ट्वेंटी फोर फाइव जा कितना होता है वन ट्वेंटी और रूट थ्री। Got it. चलते हैं नेक्स्ट पे, two root six into three root three.
तो इसको कैसे करेंगे? टू रूट सिक्स को भी हम तोड़ लेंगे रूट टू और रूट थ्री में, और फिर थ्री रूट थ्री। तो हमें मिल जाएगा टू थ्री जा टू को तो थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, टू थ्री जा सिक्स, फिर रूट थ्री और रूट थ्री इसका पेयर बन जाएगा तो root three into root three three मिल जाएगा। उसके बाद हमें रूट टू अकेला बच जाएगा तो रूट टू हम ऐसे रख लेंगे। सिक्स थ्री जा eighteen root two. Got it. चलते हैं नेक्स्ट पे। Three root eight into three root two. तो इसको कैसे करेंगे? इसको हम तोड़ लेंगे रूट एट को two into two into two और थ्री रूट टू। तो देखिए मल्टीप्लिकेशन है, ये भी रूट टू, देखिए थ्री थ्री जा तो नाइन हो जाएगा और ये two into two into two, यहाँ तीन अंडर रूट टू थे और इस वाले रूट टू को भी हम रूट ऐसे कर लेंगे। ओके, तो हमें मिल जाएगा नाइन और टू इंटू टू ये हो रहा है सिक्सटीन, सिक्सटीन का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा फोर, तो हमें मिल जाएगा नाइन फोर जा थर्टी सिक्स। Got it. इस तरीके से हम लोग करेंगे मल्टीप्लिकेशन। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट पेज पे जिसमें है divide. Sixteen root six by four root two, four root two. तो देखिए सिक्सटीन तो ठीक है, रूट सिक्स को कैसे तोड़ लेंगे, root two into root three और फोर रूट टू। तो देखिए फोर से तो ये सिक्सटीन कट जाएगा, बचेगा फोर, और रूट टू से क्या कट जाएगा, रूट टू कट जाएगा, तो हमें मिल जाएगा फोर रूट थ्री। ये हमारा फर्स्ट का आंसर हो जाएगा। Got it. चलते हैं नेक्स्ट पे। Twelve root fifteen four root three. Twelve root fifteen क्या हो जाएगा, root three into root five और four root three. Okay, root three से रूट थ्री कट जाएगा और फोर से थ्री ट्वेल्व कट जाएगा तो हमें मिल जाएगा थ्री, तो आंसर हमारा हो जाएगा three root five. Got it. बहुत इजी है।
चलते हैं नेक्स्ट पे। Eighteen root twenty one upon six root seven कैसे करेंगे? एटीन रूट ट्वेंटी वन को कैसे तोड़ लेंगे? Root three into root seven और सिक्स अपॉन रूट सेवन। तो रूट सेवन से रूट सेवन कट गया, सिक्स से थ्री कट गया, सॉरी एटीन कट गया तो थ्री मिलेगा, थ्री रूट थ्री हमें आंसर मिल जाएगा। ओके, इस तरह के क्वेश्चन आप लोग और लगाइए, कोई कंफ्यूजन हो, कोई डाउट हो तो आप उसे पूछ सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। Simplify each of the following, इसको कैसे करेंगे? सिंप्लीफाई करना है। तो देखिए थ्री प्लस रूट थ्री और फिर ब्रैकेट में टू प्लस रूट टू, तो इसको ऐसे कर सकते हैं, एक बार थ्री ले लीजिए और फिर टू प्लस रूट टू, फिर plus root three, two plus root two. Okay, तो थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, थ्री को रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो three root two plus root three को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू रूट थ्री, और रूट थ्री को रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो root six. Okay, six three root two plus two root three plus root six, ये हमें आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट है three plus root three, three minus root three. तो देखिए ये कुछ ए प्लस बी और ए माइनस बी का फॉर्म का बन रहा है, जिसका ये एक तरह की आइडेंटिटी है, एक तरह का फॉर्मूला है। A plus B A minus B हो तो हो जाता है A square minus B square. तो यहाँ पे भी हम डायरेक्ट कर सकते हैं, थ्री का स्क्वायर माइनस रूट थ्री का, तो थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा नाइन, और रूट थ्री का square three, nine minus three मिल जाएगा हमें सिक्स। Got it. यहाँ पे स्क्वायर होगा root five plus root two का होल स्क्वायर। तो देखिए ये ए प्लस बी स्क्वायर के टाइप का है, जिसका एक्सपेंशन होता है A square plus two A B plus B square. Okay, ये आइडेंटिटी होती है एक तरह की। तो यहाँ पे करेंगे रूट फाइव को ए मान लेंगे, रूट टू को बी मान लेंगे। तो पहला है रूट ए का स्क्वायर, तो रूट फाइव का स्क्वायर प्लस टू आएगा, ए की जगह रूट फाइव और बी की जगह रूट टू, फिर रूट टू का स्क्वायर, तो हमें मिल जाएगा five plus two root ten plus two, that is equal to seven plus two root ten. Okay, यहाँ पे ये टू हो जाएगा क्योंकि टू ए बी था ना, तो two root two into root two into root five हो जाएगा। गॉट it? तो हमारा आंसर हो जाएगा seven plus two root ten. चलते हैं नेक्स्ट पे। ये है, ये देखिए, ये फिर से ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्म का है, जिसका A square minus B square होता है। तो इसको हम लिख सकते हैं रूट फाइव का स्क्वायर माइनस रूट टू का स्क्वायर। तो रूट फाइव का स्क्वायर करेंगे तो फाइव और रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो टू, फाइव माइनस टू हमें थ्री मिल जाएगा। गॉट it? इस तरीके से हम लोग सिंप्लीफाई करेंगे। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट पेज पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है five plus root seven plus two root five. तो इसको कैसे करेंगे? इसको हम ऐसे कर सकते हैं five two plus root five plus root seven को फिर टू प्लस रूट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, तो फाइव टू जा टेन हो जाएगा। फाइव को रूट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो five root five plus root seven को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू रूट सेवन, और रूट सेवन को रूट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो रूट थर्टी फाइव। हमें ये आंसर मिल जाएगा, हमारा आंसर यही होगा। फिर चलते हैं नेक्स्ट पे। ये देखिए फाइव प्लस रूट फाइव और फाइव माइनस रूट फाइव, ये ए प्लस बी के फॉर्म का है और ए माइनस बी, तो ये होता है A square minus B square. Identity को जितनी बार लिखेंगे उतनी बार आपको याद होगा। तो इसको करेंगे फाइव का स्क्वायर माइनस रूट फाइव का स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा, फाइव का स्क्वायर करेंगे तो ट्वेंटी फाइव और रूट फाइव का स्क्वायर करेंगे तो five, twenty five minus five कितना हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा। गॉट it? यहाँ पे ये स्क्वायर होगा, तो ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर होगा, जिसका एक्सपेंशन होगा A square minus two A B plus B square.
तो इसका भी हम a को टू मान लेंगे और थ्री रूट सेवन को b। तो a का पहले स्क्वायर करेंगे दैट इज़ टू का स्क्वायर माइनस टू। ए की जगह क्या आएगा? टू, बी की जगह थ्री रूट सेवन, फिर प्लस थ्री रूट सेवन का होल स्क्वायर। टू का square four minus two two जा फोर, थ्री जा twelve, twelve root seven plus three three जा नाइन और नाइन सेवन जा ये सिक्सटी थ्री हो जाएगा। ओके, तो हमें मिल जाएगा sixty three plus four, sixty seven minus twelve root seven. Okay, got it. चलते हैं नेक्स्ट पे। ये देखिए eleven minus root seven, A minus B, A plus B. तो हम इसको कर सकते हैं eleven minus seven that is four. A square minus B square करेंगे ना तो रूट इलेवन का स्क्वायर इलेवन और B minus B square, root seven का स्क्वायर सेवन, तो इलेवन माइनस सेवन फोर हो जाएगा। गॉट it. चलते हैं हम लोग नेक्स्ट पेज पे। Simplify, four plus root two, four minus root two. देखिए फिर से ये ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्म का है। ये ए प्लस बी और ए माइनस बी का है, तो हम डायरेक्ट कर देंगे फोर का स्क्वायर माइनस रूट टू का होल स्क्वायर। फोर का स्क्वायर करेंगे तो सिक्सटीन और रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो two, sixteen minus two that is fourteen. हमारा आंसर फोर्टीन हो जाएगा। ओके, चलते हैं नेक्स्ट पे। Root five minus root two, root two minus root three. अब भी इसमें कोई आइडेंटिटी नहीं बन रही तो हमें ऐसे मल्टीप्लाई करेगा। रूट फाइव को root two minus root three से, फिर बीच में माइनस रूट टू और फिर root two minus root three से। तो क्या करेंगे, रूट फाइव को रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो रूट टेन, रूट फाइव को रूट थ्री से करेंगे तो रूट फिफ्टीन, फिर रूट टू को रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू, और फिर माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। रूट टू को रूट थ्री से करेंगे तो रूट सिक्स। ओके, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। आप लोग को सेशन कैसा लगा आप उसे बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। कोई डाउट हो, कोई कंफ्यूजन हो तो आप उसे मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, मैं उस सॉल्यूशन को शेयर करूंगा, ठीक है। और सेशन को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे हम लोग जल्दी ही नेक्स्ट क्लास में कुछ नए एक्सरसाइज, कुछ नए क्वेश्चन के साथ। आज के लिए बस इतना ही। Okay, thank you, good bye.